नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। Dictation UPSI ASI exam को ध्यान में रखते हुए बोला जाएगा, तो रेडी हो जाइए, पाँच सेकंड में dictation शुरू करेंगे। कुछ समय पहले घर के कामकाज में सहयोग करने वाली महिला बेटे के साथ दिखी तो परेशान लग रही थी। उसने बताया कि पति के इलाज, बच्चों की पढ़ाई, किराया समय पर न दे पाने पर मकान मालिक द्वारा मकान खाली कराने की धमकी जैसी समस्याओं से वह दो चार है। उसका तात्कालिक समाधान तो निकाला गया, लेकिन यह कोई स्थायी उपाय नहीं था। उसका पति शहर के मुख्य मार्ग के एक किनारे फल सब्जी का ठेला लगाता था। उसकी आमदनी से घर खर्च चल रहा था, लेकिन मुख्य मार्गों को चौड़ा करने के लिए प्रशासन की ओर से ठेलों को वहां से हटाने का निर्णय लेकर उन्हें ऐसी जगह ठेले लगाने के आदेश दिए गए जहां ग्राहकों का आवागमन नाम मात्र का था। नई जगह पर बहुत कम ग्राहकों के आने से घर खर्च चलाना मुश्किल हो गया। फल सब्जी के जमे जमाए काम को छोड़कर वह मजदूरी करने को विवश हो गया। उसके बाद तंगहाली से मजबूरी में महिला भी कुछ घरों में साफ सफाई का काम करने लगी। गरीबी ऐसी बीमारी है जो मासूम बच्चों से उनका बचपन छीन लेती है, उन्हें समय से पहले समझदार बना देती है। महिला के बारह तेरह वर्ष के बेटे से घर की तंगहाली नहीं देखी गई। वह विद्यालय की छुट्टी होने के बाद कोई काम धंधा करके अपनी कमाई से घर में सहयोग देना चाहता था। महिला अपने बेटे को इसीलिए साथ लेकर आई थी कि उसे कहीं काम पर लगवा दिया जाए।
बाल श्रम निषेध व नियमन अधिनियम 1986 और संशोधित अधिनियम 2016 के प्रावधानों के मुताबिक 14 वर्ष से कम आयु वालों को रोजगार पर रखना कानूनन गलत है। रोजगार देने वालों को छह माह से दो वर्ष तक की कैद और बीस हजार से लेकर पचास हजार रुपए तक जुर्माना या दोनों सजा हो सकती है। माँ बेटे दोनों को समझाया गया कि इस उम्र में बच्चे खेलते कूदते हैं, पढ़ते लिखते हैं। मेहनत मजदूरी के बजाय बच्चे को पढ़ना चाहिए, लेकिन बेटे को माता पिता की परेशानी नहीं देखी जा रही थी। आखिरकार वह सुबह स्कूल के बाद एक ढाबे पर काम करने लगा, लेकिन वहां से भी उसका काम छूट गया। दरअसल कुछ सरकारी अफसर ढाबे पर आए और उसके मालिक को बच्चों से मजदूरी नहीं कराने की हिदायत देकर गए थे। हम सबको पसीना बहाते, काम करते बाल श्रमिक सब जगह दिखाई देते हैं। सरकारी कार्यालयों के आसपास भी वे किसी होटल में कप प्लेट धोते, बर्तन साफ करते दिख जाते हैं। देखने के बजाय न सिर्फ आम लोग बल्कि जिम्मेदार सरकारी मुलाजिम भी अनदेखी करते रहते हैं। लेकिन जब बाल श्रम मुक्ति का अभियान चलाया जाता है, तब बाल संरक्षण अधिकारों का स्मरण करते हुए बाल श्रम की रोकथाम के प्रति सजगता दिखाई देती है। dictation में टोटल वर्ड्स हैं 450 और dictation कंप्लीट गई है लगभग पाँच मिनट बत्तीस पैंतीस सेकंड तक। तो आज वीडियो फॉर्म में है dictation, तो आप यहाँ से वर्ड्स देख सकते हैं। dictation अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस सीरीज़ के सभी वीडियो आप देख डालिए यदि आपने इससे पहले नहीं देखा है। देखने का मतलब है कि आप dictation लिख डालिए, लिख चुके हैं तो और भी dictation प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, समय दिनों दिन कम होता जा रहा है। ठीक, तो बस इतना ही। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you very much.